इंसान जैसा होता है वैसा ही रहता है, समय बदलता है। आज आपको एक कहानी सुना रही हूँ और ये अर्जुन की कहानी है। अर्जुन एक बार श्री कृष्ण भगवान से मिलने जा रहे थे और बीच में नारद मुनि मिले। नारद मुनि ने कहा, कृष्ण जी को तुम आज छूना मत, अगर तुम छुओगे तो कृष्ण जी तुम्हारी सारी शक्ति ले लेंगे। उन्होंने कहा अच्छा ठीक है, मैं नहीं छूऊँगा। वो कृष्ण जी के पास पहुँचे तो कृष्ण जी तो कृष्ण जी हैं। कृष्ण जी ने कहा, मेरे पैर में थोड़ी खुजली हो रही है, तुम खुजली कर दो। तो अर्जुन ने उन्हें छुआ नहीं, तो कृष्ण जी समझ गए और उन्होंने कहा ठीक है, तुम मुझे छुओ मत, लेकिन तुम अपने तीर से मेरी खुजली कर दो। तो उन्होंने तीर से खुजली कर ली। तो तीर के ज़रिए भी भगवान ने अर्जुन की सारी शक्तियाँ जो पावर्स थी वो ले ली। उसके बाद कृष्ण ने कहा कि जाओ तुम अब यहाँ से, गोपियाँ आने वाली हैं, मेरे को गोपियों के साथ समय बिताना है, तुम यहाँ से जाओ। तो अर्जुन जी चलने लगे तो रास्ते में एक लोकल जो व्यक्ति था, चोर था, डाकू था, उसने उनको रोका अर्जुन को और उन्हें लूट लिया। उन्हें लूटने के बाद उनका सारा जो जेवर उन्होंने पहना हुआ था वो ले लिया। एक अर्जुन जिसने सौ कौरवों को हरा दिया, एक अकेला अर्जुन जो पूरी महाभारत जीत गया और एक लुटेरे से लुट गया। तो इंसान की ज़िंदगी में ना इंसान बलवान नहीं होता। ये कहानी उनके लिए जो फूफा फूफा कर रहे हैं, बहुत ऊपर चल रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, अरे हमारा वक्त है, हमारे पास सोना है तो हम पहन रहे हैं, हम ये हैं, हम वो हैं, हम किसी से कम नहीं, तुम्हारी औकात क्या है, तुम्हें पता है मैं क्या हूँ। तो इस कहानी के ज़रिए ये जानने की कोशिश करना, आप ज़ीरो हैं, आप भी भी ज़ीरो हैं, कल भी ज़ीरो थे, परसों भी ज़ीरो हैं। बलवान समय होता है, आप नहीं होते। तो कभी भी समय अच्छा या बुरा आ सकता है। तो ज़्यादा सुख में उछलो मत और दुख में मचलो मत। एक जैसे रहो, grounded Raho, एक जैसे धरती से सदातल से जुड़े हुए रहो, तो कभी गिरने का डर नहीं रहेगा। कहानी कैसी लगी ज़रूर बताइए।